नमस्कार दोस्तों, shorts aryan gs में आपका स्वागत है। बहुत सारे कमेंट्स कर रहे थे कि सर जो बीएसएफ अपना हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री है और एएसआई है, सर क्या इसका रनिंग होगा या नहीं होगा, सर हमें बताइए, हमारा दौड़ नहीं बन रहा है, सर आखिर इसमें दौड़ कितना है, सर क्या 24 मिनट में 5 किलोमीटर है या फिर सर आठ सौ सोलह सौ में 8 मिनट टाइम है, सर क्या है हमें पता नहीं चल रहा है सर, तो थोड़ा रनिंग के बारे में बताइए, हाइट वेट चेस्ट के बारे में बताइए कि सर का आखिर कितना लगेगा। तो देखो दोस्तों, आप लोग टेंशन मत लो, ये भर्ती है जो अपना मिनिस्ट्री स्टाफ का है और स्टेनो का है, तो हर चीज़ का नियम अलग-अलग होता है। तो इसमें हम सारा डिटेल में हम आपको बता देंगे कि आखिर आपका चेस्ट कितना लगेगा, हाइट कितना लगेगा, आखिर जब आप सेंटर पे जाओगे तो आपको क्या-क्या करना है, ये सारा चीज़ हम आपको बता देंगे। आप लोग टेंशन मत लीजिए, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो आपको तहे दिल से शुक्रिया। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, हम फर्स्ट चीज़ में आज बताते हैं, आज थोड़ा सा मेरा तबीयत भी ख़राब ज़्यादा है। तो देखिए दोस्तों, इस किस चीज़ का, तो फिजिकल के बारे में हम बता रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, ज़्यादा आप लोग को टाइम नहीं हम वेस्ट करेंगे। देखिए फिजिकल का है, तो फिजिकल में देखिए दोस्तों, लास्ट में हम वेट का, क्योंकि वेट से रिलेटेड लोग बहुत सारे परेशान हो रहे हैं कि सर इसमें वेट मेरा इतना ज़्यादा है तो क्या हमको वेट में छाट दिया जाएगा फिजिकल में, सारा चीज़ पे हम चर्चा करेंगे। और रनिंग के बारे में बताएंगे, आज तक रनिंग के बारे में किसी ने बताया नहीं कि आखिर इसका रनिंग कितना है, इस चीज़ पे हम भी चर्चा कर देंगे। आप लोग टेंशन मत लीजिए, आप लोग पहले समझ लीजिए। तो देखिए दोस्तों, ये हाइट की चीज़ है, तो हाइट में देखिए दोस्तों, कोई भी कैंडिडेट हो, जैसे आप, आप जनरल हो, ओबीसी हो, आप एससी हो या एससी हो या ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस चलो लिख देते हैं ईडब्ल्यूएस, यानी कि जनरल, ओबीसी, एससी और ईडब्ल्यूएस। ध्यान से सुनिए, इतना कैटेगरी को हाइट कितना लगेगा, मेल कैंडिडेट को 165 सेंटीमीटर लगेगा। कितना, 165 सेंटीमीटर, बहुत कम हाइट है, तो इसके लिए टेंशन मत लीजिए। लास्ट में मैं ये भी बता देंगे कि आपको सेंटर पर क्या-क्या करना होगा। 165 सेंटीमीटर फिजिकल में कोई नहीं छटेगा, जो मैं बताऊंगा बस उतना ही करना है। 165 सेंटीमीटर। नेक्स्ट जो फीमेल का है, फीमेल का कितना है, 155 सेंटीमीटर। आप जनरल हो, ओबीसी, एससी या ईडब्ल्यूएस, उनका कितना लगेगा, 155 सेंटीमीटर। नेक्स्ट बात करते हैं हम एसटी का, जो एसटी कैटेगरी में आते हैं, तो एसटी कैटेगरी में जो हाइट वाले हैं उनका कितना लगेगा, तो 162.5 सेंटीमीटर। कितना, 162.5 सेंटीमीटर इतना उनका लगेगा एसटी कैटेगरी वालों को। और फीमेल में भी एसटी कैटेगरी वालों को कितना लगेगा, वो 150 सेंटीमीटर। बस किनका एसटी कैटेगरी है जिनका इतना लगेगा। ये बात कर दी हम हाइट की, आप ध्यान से समझ गए होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं हम चेस्ट की, कि आखिर चेस्ट में कितना लिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, चेस्ट में हम फर्स्ट चीज में बता देते हैं कि जो फीमेल कैंडिडेट है उनका चेस्ट नहीं लिया जाता है। फीमेल का, किनका, फीमेल का चेस्ट नहीं लिया जाता, ये चीज़ आप पहले समझ लीजिए। तो फीमेल का चेस्ट तो खत्म हो गया, तो फीमेल का तो टेंशन है ही नहीं। बात करते हैं हम सिर्फ मेल कैंडिडेट को, तो मेल कैंडिडेट में देखिए ये जो है किनका है, तो जनरल का है, ओबीसी का है, एससी का है और ईडब्ल्यूएस का है। इतना का है, कितना का, इतना का, जनरल ओबीसी एससी है ईडब्ल्यूएस का। कितना आपको चेस्ट चाहिए? नॉर्मल, बहुत कम चेस्ट लिया जा रहा है, इतना कम चेस्ट किसी भी बहाली में नहीं लिया जाता है, खास करके फौज में। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें कितना 77 से बेरासी, यानी कि आपको नॉर्मल चेस्ट 77 ही रहना चाहिए, ज़्यादा नहीं, 77 ही नॉर्मल, और फुलाने के बाद में 5 सेंटीमीटर, यानी कि आपको बेरासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। 77 रहेगा आपका चलेगा, 5 फुला दीजिए आपका क्लियर फंडा हो गया, ये चीज़ आपका हो गया। और एसटी कैटेगरी वाले को कितना चाहिए, इनका 1 सेंटीमीटर कम है, यानी जनरल ओबीसी एससी है तो इनका 77 और एसटी कैटेगरी है तो उनका 76 से 81, यानी कि 5 सेंटीमीटर आपको फुलाना ही फुलाना है, चाहे आप एसटी कैटेगरी हो चाहे जनरल ओबीसी हो, आपको तो 5 सेंटीमीटर फुलाना, फीमेल का तो है नहीं, ये चीज़ तो आप समझ गए। लेकिन बात सबसे ज़्यादा रुकावट की ये आ रही थी कि सर इसमें वेट मेरा अगर ज़्यादा है तो क्या हमें फिजिकल में छांट दिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि वेट में किसी भी छात्र को नहीं छाटेगा फिजिकल के टाइम में। ये बात मैं आपको बता रहा हूँ और ध्यान से सुन लो कि वेट में किसी को नहीं छाटेगा। वेट किस तरह से लिया जाता है, आपके हाइट के अनुसार। अगर आपके हाइट के अनुसार मान लीजिए कि आपका एक सत्तर हाइट है तो एक सत्तर हाइट के अनुसार आपका सत्तर के जी, अड़सठ के जी, इस तरह से आपका वेट चलेगा। लेकिन अगर इससे ज़्यादा भी है, मान लीजिए कि आपका अस्सी के जी है या अठहत्तर के जी है, ये भी चलेगा। लेकिन ये कब चलेगा, फिजिकल के टाइम में सिर्फ चलेगा। आपका जिस दिन फिजिकल है उस दिन चलेगा, ना कि मेडिकल में चलेगा। हाँ, फिजिकल आपको फिट कर दिया जाएगा, आप रिटर्न निकालोगे फिर टाइपिंग दोगे, जब आपका मेडिकल होगा तो मेडिकल में अगर आपका वेट ज़्यादा है तब आपको छाट दिया जाएगा। तो मेडिकल के लिए छोड़ो अभी, पहले फिजिकल फिट हो और रिटर्न की तैयारी करो। अब लास्ट चर्चा हम करते हैं रनिंग का। हालाँकि रनिंग के बारे में किसी ने कोई बताया नहीं है आज तक किसी ने कि हाँ इसका कितना रनिंग है, किसी को आज तक सही ढंग से वो चीज़ पता ही नहीं है कि रनिंग आखिर है कितना। तो देखिए दोस्तों, ये हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री और ए एस I steno है, इसमें इस बार जो पहले इसकी प्रक्रिया थी, जो क्या चीज़ थी, पहले थी इसकी रिटर्न, उसके बाद फिजिकल थी। लेकिन अब नया मेंसुरेशन, जब नया चीज़ ये चालू कर दिया तो पहले क्या कर दिया, फिजिकल कर दिया, उसके बाद रिटर्न कर दिया। तो आपका रनिंग है वो ख़त्म कर दिया गया है, यानी कि आपका रनिंग नहीं लिया जाएगा। यानी कि आप सेंटर पर जब जाओगे, सेंटर पर जाओगे, अपना admit card ले जाओगे और वहाँ admit card ले जाने के बाद में आपसे क्या लिया जाएगा, तो हाइट लिया जाएगा, वेट लिया जाएगा, चेस्ट लिया जाएगा, बस इतना ही, हाइट वेट और चेस्ट। इतना चीज़ हो जाने के बाद में आपको किस चीज़ पर, तो आपको डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा। और डॉक्यूमेंट इतना महत्वपूर्ण चीज़ है दोस्तों कि आप समझ नहीं पाओगे। तो इसलिए हाइट वेट चेस्ट लिया जा रहा है तो बंदा तो फिजिकल में कोई छटेगा नहीं, सारा बंदा पास होगा, छटेगा किसमें, तो डॉक्यूमेंट में छटेगा। अब डॉक्यूमेंट में छटेगा तो आपको तो डॉक्यूमेंट बढ़िया बना के ले जाना चाहिए, ये तो आपके हाथ में है। तो आप पूरा डॉक्यूमेंट बना लो। अगर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो मैं आई बटन में भी दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन लिंक में भी दे दूंगा, वहाँ से जाके देख लेना।
अगर इसके अलावा अगर आप लोग का वो भी ना समझ में आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम आपको प्रूफ के साथ में डॉक्यूमेंट बता देंगे कि ये ये डॉक्यूमेंट आप लेकर जाइएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छा से समझ गए होंगे। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो सभी भाइयों को राम राम और जय हिंद।